इस वीडियो में हम ज्ञानपीठ पुरस्कार के बात के बारे में बात करेंगे। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सबसे बड़ा साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है, जो कि हाल ही में घोषणा किया गया है 2021 और 2022 के लिए किन दो व्यक्तियों को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाएगा। असमिया साहित्यकार nilmani_fukan को वर्ष 2021 जबकि कोंकणी साहित्यकार damodar mauje को वर्ष 2022 के प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा जाएगा। भारतीय ज्ञानपीठ ने मंगलवार को एक बयान जारी कर यह जानकारी दिया, यानी कि दिनांक 7 दिसंबर 2021 को इसका घोषणा किया गया है कि इन दो साहित्यकारों को वर्ष 2021 तथा 22 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाएगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार चयन समिति ने 2021 और 2022 के लिए क्रमशः छप्पनवें और संतावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार की घोषणा कर दी है। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रतिभा राय की अध्यक्षता में हुई चयन समिति के बैठक में यह फैसला लिया गया है। 1933 में जन्मे nilmani_fukan का असमिया साहित्य में विशेष स्थान है। वहीं पद्मश्री, साहित्य अकादमी, असम वैली अवार्ड और साहित्य अकादमी फेलोशिप सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित किए जा चुके हैं। वहीं 2022 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजे जाने वाले damodar mauje कोंकण के साहित्यिक परिदृश्य का एक चर्चित चेहरा है। उनका जन्म 1944 में हुआ था। तो आपने यहाँ पे देखा कि वर्ष 2021 के लिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है, यानी कि छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो प्रदान किया जाएगा वह nilmani_fukan को प्रदान किया जाएगा, जो कि असमिया भाषा के एक साहित्यकार हैं। और वर्ष 2022 के लिए जो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जाएगा, यानी कि संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो प्रदान किया जाएगा वह damodar mauje को प्रदान किया जाएगा, जो कि कोंकणी भाषा के एक साहित्यकार हैं। वहीं हम बात करते हैं कि पीछे यानी कि वर्ष 2020 में यह पुरस्कार किसे दिया गया था, तो वर्ष 2020 में ये, यह पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया था, यानी कि वर्ष 2019 के बाद यह पुरस्कार सीधे 2021 और 2022 में प्रदान किया गया है। आप ध्यान रखेंगे, ये करंट का क्वेश्चन है और लगभग एग्जाम से पूछा जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में और भारत का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार के बारे में। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में।